हिंदुओं में सबसे अधिक मान्यता रखने वाला त्योहार है नवरात्र। दो हज़ार बाईस में नवरात्र सोमवार छब्बीस सितंबर से बुधवार बाईस अक्टूबर तक मनाया जाएगा। नवरात्र पर हम माँ गौरी की आराधना करते हैं और ये नौ दिन माँ के नौ रूपों की पूजा और अर्चना को समर्पित करते हैं। दोस्तों, माँ जगदम्बा की महिमा अपरंपार होती है। जहाँ तक लोगों की सोच नहीं जा पाती, माँ की महिमा उससे भी कई ऊपर तक जाती है। ऐसे में हम आज आपके लिए बेहद ही रोचक जानकारी वाली वीडियो लेकर आए हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। असुर रावण का वध करके भगवान श्री राम ने पृथ्वी को अत्याचार पापचार से मुक्ति दिलाई थी। राम का रावण के प्रति युद्ध केवल सीता को मुक्त करवाने के लिए नहीं था, संपूर्ण सृष्टि को रावण के अत्याचारों से छुड़वाना था। रावण भी कम शक्तिशाली नहीं था, इसलिए उस पर विजय प्राप्त करने के लिए श्री राम को विशेष प्रयत्न करने पड़े। लंका विजय से पूर्व भगवान श्री राम ने देवी स्वरूपा aparajita devi का पूजन किया था। अपराजिता का अर्थ है जो सर्वत्र विजय रहे, जिसे कोई परास्त ना कर सके। आज भी विजयदशमी के दिन aparajita devi के पूजन का विधान है। जो मनुष्य इस दिन aparajita devi का पूजन कर अपराजिता स्तोत्र का भक्तिपूर्वक पाठ करता है, वह कभी परास्त नहीं होता। संसार समर में उसे सर्वत्र विजय प्राप्त होती है। देवी अपराजिता का पूजन करने से मनुष्य को सभी दिशाओं में जीत का आशीर्वाद प्राप्त होता है और देवी की विशेष अनुकंपा उनके ऊपर बनी रहती है। विजयदशमी के दिन प्रातःकाल स्नान आदि से निर्वृत होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। हाथ में जल, अक्षत, पुष्प, सुपारी, पैसा लेकर अपराजिता पूजन का संकल्प लें। इसके बाद दोपहर में देवी अपराजिता का विधि पूर्वक पूजन करें। अपराजिता स्तोत्र का पाठ करें। फल मिष्ठान अर्पित करें। पूजा के समय ओम अपराजिताय नमः मंत्र का जाप एक माला से करें। इसके बाद देवी सूक्त, देवी कवच आदि का भी पाठ कर सकते हैं। अपराजिता पूजन और स्तोत्र पाठ के लाभ। विजयदशमी के दिन aparajita devi का पूजन करके अपराजिता स्तोत्र का पाठ करने से सर्वत्र विजय प्राप्त होती है। शत्रु जो हानि पहुंचाने का प्रयास करते हैं या कार्य में बाधा डालते हैं, उनका शमन होता है। कोई भी कार्य यदि अटका हुआ है तो विजयदशमी के दिन अपराजिता स्तोत्र का पाठ करने से कार्य बाधा दूर होती है। आकस्मिक और पूर्वापेक्षित संकटों से रक्षा होती है। आर्थिक कार्यों में धन प्राप्ति में बाधा है तो वह भी दूर हो जाती है। अक्सर लोग पूजा में दुर्वा घास का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन नवरात्रि में माँ आदि शक्ति की पूजा के दौरान तुलसी या दुर्वा घास अर्पित ना करें। ऐसा करने से पूजा का पूरा फल नहीं मिल पाता है। नवरात्रि में पूजा स्थल के दोनों दरवाजों पर सात्विक का चिन्ह बनाएं। इसके लिए रोली या कुमकुम का इस्तेमाल कर सकते हैं। नवरात्र के दौरान दुर्गा सप्तशती का पाठ जरूर करें दोस्तों। इसके साथ ही कवच, कीलक, अर्गला का पाठ भी जरूर किया जाना चाहिए। अगर एक से तेरह अध्याय का पाठ हर दिन नहीं हो पाए तो हर दिन कम से कम एक चरित्र का पाठ जरूर करें।
Navratri के दौरान मां shakti को भोग के रूप में रोजाना फल जरूर अर्पित करें। इन फलों को भोग लगाने के बाद कन्याओं में बांट दें। इसके साथ ही कन्याओं को Maa Durga का रूप मानकर पूजन करें और उन्हें भोजन जरूर कराएं। ऐसा करने से aparajita devi आपसे अवश्य प्रसन्न होगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखना ना भूलें।